आजकर गाउ में रहने वाला युवा अपना बिजनस शुरू करने के लिए शेहर की और भागता है ताकि वो अपने बिजनस से अच्छा मुनाफ़ा कमा पाए हम आपको बता दे कि शहर में बिजनस शुरू करने के कई विकल्प है लेकिन उसे कई जादा गाउ में बिजनस शुरू करने के विकल्प है अब सवाल उठता है कि गाउ में कौन सा बिजनस शुरू किया जाए चोकि अधिक फायदेमन साबित हो आज हम आपको गाउं में बिजनस शुरू करने के कई आइडियाज बताने जा रहे हैं इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें और बैल आइकन का बटन जरूर दबाएं गाउं में किये जाने वाले 10 बिजनस आइडियाज अनाज खरीद बिकरी बिजनस गाउं में अनाजों की खरीद बिक्री वाला बिजनस शुरू कर बहुत फायदेमंद है इसमें आपको जादा लागत लगाने की जरूरत नहीं है इसके लिए बस एक गोदाम की जरूरत पड़ती है जहां आप अनाज को ठीक तरीके से रख सकें अनाज का बिजनस कैसे शुरू कर सकते हैं? इसके अधिक जानकारी के लिए आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिये गए लिंक पर क्लिक करके सारी जानकारी हासिल कर सकते हैं आप गाउ में फोटोकॉपी की दुकान चला सकते हैं इसके साथ ही इसमें फोटोग्रफी का बिजनस भी डाल सकते हैं इस बिजनस को शुरू करने के लिए आपको फोटोग्रफी और वीडियोग्राफी की जानकारी होनी चाहिए इस बिजनस से आप लाखों और रुपए कमा सकते हैं फोटोग्रफी बिजनस कैसी शुरू करें इसके अधिक जानकारी के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स के लिंक पर क्लिक करें किराने की दुकान गाउं में किराने की दुकान का बिजनस अच्छा मुनाफ़ा देगा इस बिजनस से आप लगबग 50-60,000 रुपए कमा सकते हैं ये बिजनस कमलागत में शुरू किया जा सकता है इसके लिए दुकान और किराने की समगरी की आवश्यक्ता पड़ेगी इस बिजनस को गाउं में आसानी से शुरू किया जा सकता है किराने स्टोर कैसे शुरू करें इसके अधिक जानकारी आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ले सकते हैं कॉस्मेटिक की दुकान गाउं की महिलाओं को भी अच्छा पहनना और दिखना काफी पसंद होता है ऐसे में आप कॉस्मेटिक की दुकान शुरू कर सकते हैं अधिक तर गाउं के लोग शेहर के बाजार में सामान खरीदने आते हैं ऐसे में आप गाउं में उन्हें ये सुविता उपलब करा सकते हैं ये बिजनस बहुत मुनाफ़ा देता है कॉस्मेटिक बिजनस कैसे शुरू करें इसके अधिक जानकारी के लिए आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दियेगर लिंक पर क्लिक करें साइकल और मोटर साइकल रिपेरिंग सेंटर गाउं में अधिकतर लोग साइकल चलाते हैं आपने अक्सर देखा होगा कि गाउं के लगबग 90 प्रतिशत लोग रोजाना साइकल और मोटर साइकल द्वारा अपने काम करते हैं आज कल मोटर साइकल का चलन भी बढ़ता जा रहा है ऐसे में आप गाउं में साइकल या मोटर साइकल रिपेरिंग सेंटर या उसके पार्ट्स की दुकान खोल सकते हैं इस बिजनस से आपको काफी मुनाफ़ा मिलेगा आटो मोबाइल रिपेरिंग बिजनस कैसी शुरू करें इसके दिक जानकारी के लिए आप इस वीडियो की डिस्क्रिप्शिन बॉक्स में दिएगे लिंक पर क्लिक करें और जानकारी हासिल करें पोल्ट्री फार्म मचली पालन पोल्ट्री फार्म और मचली पालन भी गाउं में अच्छी कमाई का जर्या है इस बिजनस में कम समय और लागरतब में अच्छा रिटर्न पाया जा सकता है बशर्ते बिमारियों के बचाव किये जाए और अच्छी खुराग दी जाए पोट्री फार्म मचली पालन का बिजनस कैसी शुरू करें इस वीडियो के लिए आप इस लिंक पर क्लिक करें कपडों की दुकार देश में सबसे अधिक जो बिजनस चलता है वो है खाने पीने और कपडों का लोग खाने पीने और कपडों पर खुब खर्च करते हैं ऐसे में आप अपने गाउं या शहर में अलग-लग डिजाइन और स्टाइल के कपड़े रख सकते हैं बता दें कि कपडों में मुनाफ़ा भी अच्छा खासा होता है बशरते आप अपने बिजनस को अच्छे से मैनेज करें यारे कपडों को खराब होने से बचाना ज़रूरी है ताकि मुनाफ़ा ना गिरें कपड़ों की दुकान कैसे शुरू करें? इसके अधिक जानकारी के लिए आप इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में देगे लिंक पर क्लिक करें दूद केंद्र दूद केंद्र शुरू करने के लिए किसी व्यक्ति को व्यवसाय करने की डेरी फार्म से संपर करना होगा दूद केंद्र मूल रूप से ग्रामिनों से दूद एकत्र करते हैं और इसे डेरी फार्मों में बेशते हैं दूद केंद्रों को एक कव्यवसाई शुरू करने के लिए कुछ उपकरनों की आवशक्ता होती है जिसमें बिलिंग सौफ़्वेर आदी शामिल है दूद सम्मंदे तो उतपादों की मात्रा को मापने के लिए वजन मशीनों की आवशक्ता होती है क्योंकि गाएं और भैंसों का पालन पोशन गाओं में आम है इसलिए गाओं में दूद के इंडर अच्छा मुनाफ़ा कमा सकते हैं जेरी फार्मिंग का बिजनस कैसे शुरू कर सकते हैं सरकार भी कर रही है मदद अधिक जानकारी के लिए इस वीडियो की डिस्क्रिप्शिन बॉक्स में क्लिक करें फल और सबजियों की दुकान फल और सबजियों की दुकान कैसे शुरू कर सकते हैं अधिक जानकारी के लिए इस वीडियो की डिस्क्रिप्शिन बॉक्स पर दिये गए लिंक पर क्लिक करें वर्तमान में गाओं की निवासी टेक्नॉलजी और संचार का अधिक से अधिक उप्योग कर रहे हैं इसलिए कि एक छोटी से गाओं में भी इलेक्ट्रानिक स्टोर खोलना एक अच्छा विकल्प हो सकता है लगबग हर ग्रामेन अपने परिवारों के साथ संबाद करना चाहता है इसलिए मोबाइल अब एक आविशकता है इसलिए एक अच्छी जगा पर जादा निवेश किये बिना केवल बिक्री योग ये मोबाइल को स्टॉक में रखा जा सकता है अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया है तो लाइक करें शेयर करें ऐसे और बिजनस आइडियास के लिए हमें कमेंट करके जरूर बताएं